क्या पवन और ज्योति एक हो चुके हैं? ऐसी तस्वीरें सामने आ रही हैं जिन्हें देखने के बाद ये लग रहा है कि पवन और ज्योति एक हो चुके हैं। कुछ तो ये खबरें भी सामने निकल कर आ रही हैं कि ज्योति सिंह पवन सिंह से मिलने बनारस पहुंची हुई थी, क्योंकि बलिया से बनारस काफ़ी नज़दीक है और उन्होंने वहां पहुंचकर पवन सिंह के साथ अच्छा खासा क्वालिटी टाइम बिताया है और उनके बीच जितनी भी गलतफहमियां हैं उसे दूर की है। साथ ही ये जो फ़ोटो आप हमारे स्क्रीन पर देख रहे हैं इसे वायरल किया जा रहा है और ये दावा किया जा रहा है कि पवन सिंह और ज्योति सिंह के बीच में सब कुछ अच्छा हो रहा है। तो आपको पहले तो ये खबर दे दें कि वाकई पवन सिंह और ज्योति सिंह की नज़दीकियां बढ़ गई हैं। इन दोनों के बीच की जो गलतफहमियां हैं वो धीरे धीरे कट रही हैं, हट रही हैं, लेकिन इन दोनों के बीच की जो गलतफहमियां हैं वो हट रही हैं। और आए दिन पवन सिंह के फैंस जो हैं, जो काफ़ी करीब फैंस पवन सिंह जिन्हें जानते भी हैं, वो भी आजकल ज्योति सिंह के साथ पवन सिंह की काफ़ी फ़ोटोज़ हैं जो उसे पोस्ट कर रहे हैं। लेकिन ये जो पर्टिकुलर फ़ोटो अभी मीडिया में वायरल हुई है और इससे दावा किया जा रहा है कि ज्योति सिंह पहुंची हुई थी पवन सिंह से मिलने, तो पहले तो हम आपको ये कह देते हैं कि ये जो फ़ोटो आप देख रहे हैं ये दो साल पुरानी है। पवन सिंह इन दिनों मुस्टैक और बियर्ड के साथ यानी दाढ़ी और मूछों के साथ है और इसमें Pawan Singh full to clean shaved है। ये जो फ़ोटो है जो आप देख रहे हैं ये दो साल पुरानी पहले लॉकडाउन की है, जब पवन सिंह बलिया पहुंचे थे अपनी पत्नी ज्योति सिंह को मनाने, तो ये वहीं की फ़ोटो है। और ज्योति सिंह के हाथ में जो बच्चा है वो ज्योति सिंह की बहन का बच्चा है। लेकिन आपको जानकर ये खुशी होगी कि भले ही ये दो साल पुरानी फ़ोटो है तो क्या हुआ, लेकिन आजकल पवन सिंह और ज्योति सिंह के बीच की जो नज़दीकियां हैं वो पहले से बढ़ गई हैं और दूरियां कम हो चुकी हैं। हो सकता है कि बहुत जल्द सब कुछ ठीक रहा तो ये दोनों एक साथ अपने फैंस के बीच नज़र भी आएंगे। लेकिन फिलहाल के लिए हम ये बता दें कि ज्योति और पवन, पवन सिंह के फैंस हैं जिनके सामने ये दावा किया जा रहा है कि ज्योति सिंह पवन सिंह से मिलने पहुंची थी बलिया से बनारस उन, उनकी फिल्म हर हर गंगे के सेट पर, तो वो एक फेक खबर है। लेकिन हाँ, ये हो भी सकता है और हम सभी जो भी पवन सिंह को चाहने वाले हैं सभी ये चाहते हैं कि ये दोनों फिर से एक हो जाएं। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार gossip के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।